तो फाइनली सैमसंग ने अपने A35 5G device के लिए इंडिया के अंदर एक काफ़ी बड़ा मेजर अपडेट जो है वो रिलीज़ करा दिया है। और इस अपडेट को करने के लिए हमने सबसे पहले हमने डिवाइस की सेटिंग्स के अंदर चले जाना है। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपने सॉफ्टवेयर अपडेट वाले सेक्शन के अंदर चले जाना है और फिर आपने डाउनलोड इंस्टॉल वाले सेक्शन के अंदर जाकर थोड़ा सा वेट करना है। और वेट करने के बाद आपको यहाँ पर एक अपडेट शो होगा और अपडेट के चेंज लॉग के सबसे ऊपर में ही आपको दिखाई देगा कि सैमसंग ने इस न्यू अपडेट के साथ सैमसंग के A35 5G device के लिए गूगल का सर्कल टू सर्च वाला जो एआई का फीचर है, वो रिलीज़ करा दिया जो कि हमें सैमसंग के फ्लैगशिप डिवाइसेस के अंदर पहले देखने को मिलता था। लेकिन इस अपडेट को करने के बाद अब हमें सैमसंग के A35 5G device के अंदर भी ये जो फीचर है, वो देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर चेंज लॉग के अंदर सिक्योरिटी का अलग से जो है वो मेंशन देखने को मिल जाता है। The device is protected with improve security ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो यहाँ पर सैमसंग ने इस अपडेट के थ्रू सैमसंग के A35 5G device की जो सिक्योरिटी है उसे भी इम्प्रूव किया है और कुछ बग्स को फिक्स किया गया है, नए और पुराने फीचर्स को एनहेंस किया गया है और साथ ही में डिवाइस की जो परफॉर्मेंस है उसे भी इम्प्रूव कर दिया गया है। और बात करें अपडेट फ़ाइल साइज़ की, जो कि 924 MB के आसपास की है, जुलाई 2024 का सिक्योरिटी पैच भी देखने को मिल जाता है, जो कि एक महीने पुराना सिक्योरिटी पैच है। तो सबसे पहले फीचर की बात करें, जो कि हमें इस अपडेट के अंदर देखने को मिल जाता है तो उस फीचर को इनेबल करने के लिए आपने सबसे पहले अपने डिवाइस की सेटिंग्स के अंदर चले जाना है। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपने डिस्प्ले वाले सेक्शन के अंदर चले जाना है और यहाँ पर आपको स्क्रीन मोड वाले सेक्शन के अंदर चले जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ़ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडवांस सेटिंग्स का। तो हमने एडवांस सेटिंग्स वाले ऑप्शन के अंदर चले जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाएँगे, जो कि व्हाइट बैलेंस और विविडनेस का है। जो विविडनेस वाला फीचर है वो सैमसंग ने इस अपडेट के थ्रू जो है वो ऐड किया है। और इस फीचर की मदद से आप अपने डिवाइस की जो डिस्प्ले की विविडनेस है उसको कम ज़्यादा जो है वो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये फीचर हमें इस अपडेट को करने के बाद जो है वो देखने को मिल जाता है। और बात करें कि आप किस तरीके से सर्कल टू सर्च वाले फीचर को इनेबल करके यूज़ कर सकते हैं तो अपडेट को करने के बाद आपने अपने डिवाइस की सेटिंग्स के अंदर चले जाना है। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपने डिस्प्ले वाले सेक्शन के अंदर चले जाना है। जाने के बाद आपने यहाँ पर नेविगेशन बार वाले सेक्शन के अंदर चले जाना है। वहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो होगा सर्कल टू सर्च, तो आपने उसे इनेबल कर देना है। अगर आप नेविगेशन बटन यूज़ करते हैं तो अपने डिवाइस के बटन होम बटन को प्रेस करके रखना है, तो वहाँ पर आपको गूगल का सर्कल टू सर्च वाला जो फीचर है वो इनेबल हो जाएगा। अगर आप नेविगेशन बार यूज़ करते हैं तो हमने नेविगेशन बार को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, तो आपके सामने सर्कल टू सर्च वाला जो फीचर है वो इनेबल हो जाएगा। फिर आप कुछ भी सर्कल करके कुछ भी सर्च करके जो है वो देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।